तो सो ज्यादा कंप्लेन आई रेप हत्या जैसे कंप्लेन घर जलाने जैसे कंप्लेन कोई कारवाई नहीं हो रही है और अगर कारवाई के लिए ठाने जाते तो पुलिस उल्टा धुका के जो है यह कहले थी कि जेल भेज देगे तो मैं समझता हूं कि जब बिना सूचना के सो सो ज्यादा कंप्लेन आई होगी तो यहां अत्याचार की घटना कितनी बढ़ रही है अगर पुलिस और सरकार मिलके महिलाओं को गरीबों को किसानों को मैं दूरों को स्ट्रक्षा नहीं दे सकती है तो ऐसी सरकार सरकार की जड़त इन वर्गों को क्यों है बड़े पहमाने पर मैंने यह नोटिस किया अभी सबसे बड़ा मुद्दा जो है वो पिछले वर्ग का जो अरक्षन था पिछली सरकार ने सताइस परसेंट की बात की अब बाद में वो साड़े साथ परसेंट पर पंच्छा चुना हुआ है यानि कि सबसे जड़ता अगर कही अन्याय जहां खुद 90 परसेंट आवाजी बोजन समाज किये उस प्रदेश में हो रहा है तो महां के वाज को उनके साथ होने वाले सन्याय के वाज को में मजबूती से उठाना पड़े हैं यहां दलीतों का जीना दुर्भर हो गया है आज भी आयाद भारत में जो घटनाएं पहले सुनी जाती थी कि गुलाम भारत में होती होती सहाजापूर में जो हुआ कि उस बच्ची को इसलिए नहीं पढ़ने देने जाने दे रहे हैं कि भाई वह अगर उसको बेटी पढ़ने नहीं जाती है तो आद तो महिलाओं को बराबर क्या दिका रहे हैं आद तो इस देश की राश दिश्बूत कर रहे हैं और जो भाईचारा कूटा वा भाईचारा बिखरे बहुजन समाज को एक जूट करने के लिए एक न्याय यात्रा एक भाईचारा यात्रा हम लोग जो है ना मद्य परदेश में शुरू करने जारे हैं कब से होगी वो सितंबर में हम लोग उसको ना मद्य और जिस तरह से आज भी आर्थिक गैर वराबरी का हम लोग सिकार हैं कि तमाम तरह के रिसोर्स से हम लोग दूर है नाम पे जमीन हैं नाम पे रोजगार है नाम पे जो भरतिया होती उनमें बरश्टाचार हो जाते हैं उन सब चीजों के खिलाब में सरकार के जो पूरा में बना के आप लोगो को दिया जाएगा और जो इस दिन बड़ी सभाव की वो सब्सक्राइब जाएगा अब समाज को इताय करना है कि उनको के साथ जाना है उनके साथ जो सुनाओं लड़ते हैं उनके साथ जो संगर्स कर रहे हैं आप भी जानते हैं कोई ऐसा इसुनी होगा मद्ध्रदेश का जिसमें भी मार्मी के लोग खड़े होके कॉमजोर वर्कों नियाई दिलाने के काम नह में आये थे क्या यहां पर भी यहां तैयारी उससे ज्यादा बड़ी यहां लड़ेंगे लड़ेंगे लोग का दिल भी जीतेंगे उसके लिए मेहनत करेंगे जिन लोग के लिए काम करते हैं कल्सुपूरी में सभाती और बारिस के बावजूद जो हुजूम था टेंट के इतने अंदर लोग थे उतने भारती यह बात का पैमाना है कि यहां बीजेपी कॉंगरस से लोग तरस्त हैं और वो नया विकल्प चाहते हैं यहां दिवासियों की पिछडों की दलितों की मैनोर्टी की कच्छे अबादी है जो चाहती है कि बैसाक्यों के साहरे नारा होते ह है वो अपने मुद्दों की बात करते हैं तो यहां धरम की बात जाती है 75 साल से हम लोग इन लोग वरोसा किये और हमारे इसे में सिरफ जूटन आई अब बहुजन समाज के जूटन पर जिंदा नहीं रहना चाहते हैं अब अपने लड़ाई लड़ना चाहते हैं और अपने पर पहुंचे थे और उनकी सरण में वो पहुंच गए क्या आपका साथ अब वो सही रास्ते पर आगे हैं उन्होंने कुछ कहा है जिसके परिणाम बीजेपी के नेताओं ने बताया कि बीजेपी और अन्य दलों में पिछड़े और दरिद्वर्ग की हैसियत गुलामों से ज्यादा बढ़कर नहीं है अगर आप महां रोटी रोजी के रहना चाहते तो रह सकते हैं बाकि अगर आप अपने समाज के हितों की बात करोगे या वास्तिक बात करोगे तो आपको पार्टी से बाहर का रस्ता दिखा दे जागे यही हुआ उनके साथ तो मेरी उनके प्रत पार्टी के पदादी कारियों के व्यक्ति का दूरूप से जागर को अंबिटकरवादी मुव्मेंट में काम करना चाहेगा तो मैं सपस्वागे तो वालियों चंबल की जंता ने 18 व्याय कुआ करते थे प्रहमण समाज के और आज दू है तो क्या लगता नहीं है कि तीसरे म सबस्वादा में जगे नहीं बड़ीщा परमादी pink अपनी वास्टिक पर्चित नहीं बेज पाएं क्योंकि अभी तो जिन लोगं को भीज है वो सधन में इसलिए भी प्रटी के हीत में ज्यादा बोलते है समा इसलिए में कम बोलते हैं अगर वह समाज के थमनने लग लग ज तो उस वर्ग में पैदा हुए लोग को ज्यादा संगर्ष करना चाहिए और हम भी लोग संगर्ष कर रहे हैं तो सब लोग को संगर्ष करना चाहिए पचास से मौका दे रहे हैं अब उन्हों देख लिए कि 18 विधायक बनके भी हमारे हितों की रक्षा